हेलो दोस्तों, डिक्टेशन स्टार्ट हो गई तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। केंद्रीय जांच ब्यूरो को लेकर राज्यों और खासकर गैर भाजपा शासित राज्यों के रवैये पर केंद्र सरकार का असहाय महसूस करना स्वाभाविक है, कोमा लेकिन उसकी ओर से अपनी विवशता प्रकट करना समस्या का हल नहीं है। स्टॉप। केंद्र सरकार को उन कारणों पर गौर करना होगा जिनके चलते एक के बाद एक राज्य सरकारें सीबीआई को अपने यहाँ के मामलों की जांच करने से रोक रही है। स्टॉप। यह ठीक नहीं कि ऐसे राज्यों की संख्या बढ़ती जा रही है जो सीबीआई को अपने यहाँ प्रवेश करने और किसी मामले की जांच करने की अनुमति नहीं दे रहे हैं। स्टॉप। ज़्यादातर राज्य सरकारें यह कहकर सीबीआई को बिना अनुमति अपने यहाँ प्रवेश पर पाबंदी लगा रही है कि उसका दुरुपयोग भी होता है और राजनीतिक इस्तेमाल भी। स्टॉप। आमतौर पर ऐसे आरोपों पर केंद्र सरकार का यह तर्क होता है कि सीबीआई एक स्वायत्त जांच एजेंसी है और उसके काम में उसका कोई राजनीतिक दखल नहीं होता, कोमा लेकिन इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि इस जांच एजेंसी को सुप्रीम कोर्ट ने पिंजरे में बंद तोता करार दिया था। स्टॉप। इसके अलावा यह भी एक तथ्य है कि अतीत में इस एजेंसी के कामकाज में राजनीतिक दखल होता रहा है। स्टॉप। कई बार तो यह दखल नज़र भी आया है। स्टॉप। इसके चलते सीबीआई की प्रतिष्ठा पर आंच आई है और उसकी वैसी विश्वसनीयता नहीं कायम हो सकी जैसी होनी चाहिए। स्टॉप पैरा। विभिन्न मामलों की जांच में सीबीआई का रिकॉर्ड भी कोई बहुत अच्छा नहीं है और शायद इसी कारण पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि वह उसके कामकाज की समीक्षा करेगा। स्टॉप। पता नहीं ऐसा कब होगा और उससे हालात सुधरेंगे या नहीं। स्टॉप। उचित यह होगा कि केंद्र सरकार यह महसूस करे कि एक बड़ी खामी सीबीआई के गठन के तरीके में है। स्टॉप। इस एजेंसी का गठन Delhi special police establishment act के तहत एक प्रशासनिक आदेश से किया गया था। स्टॉप। इस विसंगति को दूर किया जाना चाहिए। स्टॉप। आखिर जब इस एजेंसी को वांछित संवैधानिक दर्जा ही हासिल नहीं है तो फिर उसे वास्तविक स्वायत्तता कैसे मिल सकती है। स्टॉप। यह भी समझने की ज़रूरत है कि जिस प्रशासनिक आदेश के तहत सीबीआई का गठन किया गया उसके प्रावधान ही राज्यों की सहमति को अनिवार्य बताते हैं। स्टॉप। राज्य अपने इस अधिकार का भी मनमाना इस्तेमाल कर रहे हैं। स्टॉप। किसी मामले में तो वे खुद ही सीबीआई जांच की मांग करते हैं और किसी मामले में ऐसी मांग को ठुकराते हुए इस जांच एजेंसी को राजनीतिक हथियार बता देते हैं। स्टॉप। एक ऐसे समय जब सीबीआई की जांच का दायरा बढ़ता जा रहा है और देश में भ्रष्टाचार एवं गंभीर मामलों की छानबीन के लिए किसी सक्षम केंद्रीय एजेंसी का होना आवश्यक है, तब फिर उन कारणों का निवारण किया जाना चाहिए जिनके चलते राज्य सरकारें सीबीआई जांच में अड़ंगा लगाने में सक्षम है। स्टॉप पैरा। कोरोना संक्रमण के मद्देनजर स्थिति नियंत्रण में होने के साथ ही उत्तराखंड में अब चार धाम यात्रा शुरू हो गई है। स्टॉप। कोविड प्रोटोकॉल के अनुपालन के साथ पर्यटन गतिविधियां प्रारंभ हो गई हैं तो साहसिक पर्यटन के लिए रिवर राफ्टिंग कोमा पर्वतारोहण कोमा ट्रैकिंग को भी अनुमति मिल चुकी है। स्टॉप। जाहिर है कि इससे राज्य में पर्यटन उद्योग के रफ्तार पकड़ने की उम्मीद जगी है कोमा जो कोरोना संकट के कारण पिछले दो साल में मंद पड़ गई थी। स्टॉप। दरअसल राज्य की आर्थिकी में पर्यटन की महत्वपूर्ण भूमिका है। स्टॉप। सामान्य परिस्थितियों में उत्तराखंड में करीब साढ़े तीन करोड़ लोग देश के विभिन्न हिस्सों से यहां आते हैं। स्टॉप। इनमें करीब पैंतालीस फीसद चार धाम बद्रीनाथ कोमा केदारनाथ कोमा गंगोत्री व यमुनोत्री के साथ ही हेमकुंड साहिब समेत अन्य धार्मिक स्थलों में दर्शनार्थ आते हैं कोमा जबकि शेष यहाँ के कुदरती नज़ारों का आनंद उठाने के लिए पहुँचते हैं स्टॉप। हम सबको देखते हुए राज्य में पर्यटन को उद्योग का दर्जा दिया गया है स्टॉप। हजारों की संख्या में लोग पर्यटन व्यवसाय से जुड़े हैं स्टॉप। इनमें होटल कोमा रिजॉर्ट कोमा ढाबे कोमा रेस्टोरेंट कोमा मोटर परिवहन कोमा होम स्टे जैसी गतिविधियां शामिल हैं स्टॉप। और तो और चार धाम वाले जिलों चमोली कोमा रुद्रप्रयाग व उत्तरकाशी के निवासियों की आर्थिकी तो यात्रा पर ही टिकी है स्टॉप। साफ है कि पर्यटन यहाँ की आर्थिकी की सबसे अहम धुरी है कोमा लेकिन पिछले साल कोरोना संकट के दस्तक देने के साथ ही पर्यटन गतिविधियों पर प्रतिकूल असर पड़ा स्टॉप। हालांकि सरकार ने पर्यटन व्यवसाय से जुड़े व्यक्तियों को राहत पैकेज के जरिए आर्थिक मदद की है कोमा लेकिन यह नाकाफी है स्टॉप। अब जबकि कोरोना संक्रमण के मामलों में कमी आई है और स्थिति नियंत्रण में है तो सरकार ने पर्यटन से जुड़ी सभी गतिविधियों के संचालन की अनुमति दे दी है स्टॉप। इसके साथ ही राज्य में शनिवार से चार धाम और हेमकुंड साहिब की यात्रा भी प्रारंभ हो गई है स्टॉप। चार धाम यात्रा को लेकर देश भर से श्रद्धालुओं ने गजब का उत्साह दिखाया है। पहले ही दिन उन्नीस हजार से अधिक व्यक्तियों को ई पास जारी होना इसकी पुष्टि करता है स्टॉप। हालांकि यात्रा के लिए करीब दो माह का ही वक्त है कोमा लेकिन यह काफ़ी संबल देने वाली रहेगी स्टॉप।